Hello friends and welcome back to my channel. Diwali में हर एक चीज़ का साफ होना ज़रूरी है। आज कुछ ऐसे टिप्स लेके आई हूँ जिससे आपका घर का हर कोना चमक जाएगा और आपका वक्त भी बचेगा, मेहनत भी कम लगेगी और साथ ही में पैसे भी बचेंगे। पसंद आए वीडियो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। चलिए लेट्स स्टार्ट। चलिए फ्रेंड्स, टिप नंबर वन देख लेते हैं। तो दिवाली पे घर का हर कोना चमकना चाहिए। तो यहाँ मेरा चम्मच का स्टैंड है स्टील का, देखिए इस पे जंग लग चुका है। तो स्टील का इस तरह का कोई स्टैंड हो, कप रखते हैं वो स्टैंड हो, कोई डिब्बा का ढक्कन हो या कोई डिब्बे पे लग गया हो, कोई थाली हो या कोई नल हो जिस पे जंग लगा हो तो उसको कैसे साफ करें, इसका टिप मैं आज आपको दूंगी। ये देखिए जंग लगा है, अंदर और बाहर दोनों जगह लगा है। तो इसके लिए हमें चाहिए टमाटो केचप, जो हंड्रेड परसेंट हमारे घर पे होता ही है। नहीं है तो पाँच रुपये वाला एक पैकेट लेके आइए और आपका काम हो जाएगा। तो बस एक बड़ा चम्मच मैंने यहाँ ले लिया है केचप और दोनों को हम साफ करेंगे। तो इस तरह का स्क्रबर ले लें और आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना है, बस आपको इसको अप्लाई कर लेना है। ये देखिए, तो इसमें क्या होता है, विनेगर होता है, तो उस वजह से ये एक्ट करता है और जो जंग है उसको ये ख़त्म कर देता है। तो बस आपको क्या करना है, इसे अप्लाई करना है। अभी अगर आपके बर्तन हो या कोई भी चीज़ पे ज़्यादा जंग लगा हो तो आप इसे पंद्रह बीस मिनट लगा के छोड़ दें। मैं यहाँ सिर्फ पाँच मिनट अभी इसे छोड़ रही हूँ फिलहाल। बस आपको अप्लाई करना है और इसको छोड़ देना है, अपने आप ये काम करेगा। पाँच मिनट हो चुके हैं। अब मैं इस तरह का स्क्रबर ले लूँगी और थोड़ा-थोड़ा इसको घिस लूँगी। हल्के हाथों से ही आपको घिसना है और बिल्कुल भी यहाँ तार वाला स्क्रबर ना यूज़ करें, अदरवाइज इस पर स्क्रैचेस आ जाएंगे, फिर वो अच्छा नहीं दिखेगा। तो जंग लगी चीज़ें जो हम फेंक देते हैं उसको आप आसानी से इस तरह से साफ कर सकते हैं। इंस्टेंट रिजल्ट देता है फ्रेंड्स, मेहनत कम लगती है, आपका वक्त भी कम लगेगा। तो अब मैं इसे आराम से इस तरह से नॉर्मली घिस लूँगी और इसके बाद नॉर्मल डिश वॉश से मैं इसे साफ कर लेती हूँ और ये एकदम चमकने वाला है फ्रेंड्स, देखते जाइए। तो यहाँ मैंने दोनों को घिस लिया है और ये देखिए मैंने इसको वॉश भी कर लिया। ये देखिए एकदम चमक चुका है फ्रेंड्स। अब मैं इसे पोंछ के भी आपको बता देती हूँ। देखिए कितनी अच्छी तरह से चमक चुका है, एकदम साफ हो चुका है ये। ये देखिए, तो गीली गीली चम्मच इसमें रख लेते हैं या कप लटका लेते हैं तो इस तरह से जंग लग जाती है। तो बस इसे फेंकने से पहले ये वाली टिप ज़रूर ट्राई करें। बस एक बड़ा चम्मच केचप के साथ आप इस तरह से इसकी सफाई कर सकते हैं, चाहे वो नल हो या थाली हो या कुछ भी स्टील का जिस पे जंग लगी हो। कैसी लगी ये टिप ज़रूर कमेंट करें। चलिए फ्रेंड्स, अगली जो टिप है वो भी बहुत ज़्यादा यूजफुल है, आपको डेफिनेटली पसंद आएगी। तो ये आर्टिफिशियल फ्लावर को साफ करने को लेकर है।
आर्टिफिशियल फ्लावर हम सभी के घर पे होते हैं, छोटे बड़े कैसे भी आर्टिफिशियल फ्लावर्स हो, उसको आप इस टिप से साफ करेंगे तो इसमें एक जान आ जाएगी, फिर से नए जैसे हो जाएंगे और बिल्कुल भी इसका रंग खराब नहीं होगा। ये देखिए पिंक कलर का ऑर्किड फ्लावर है, पिंक कलर दिख ही नहीं रहा है, इतनी ज़्यादा धूल मिट्टी इसके ऊपर बैठी हुई है। हम डस्टिंग करते हैं बट फिर भी इसके ऊपर डस्ट बैठ ही जाता है। तो दिवाली में तो ये भी साफ करना बनता है, एकदम नए जैसे आपके आर्टिफिशियल फ्लावर करने हैं तो पूरा टिप देखिएगा फ्रेंड्स, बिल्कुल भी स्किप नहीं करिएगा और पसंद आए तो दूसरों को भी ज़रूर शेयर करिएगा। तो यहाँ मैंने पानी ले लिया है और शैम्पू ले ले, कोई भी शैम्पू जो भी आप यूज़ करते हैं वो ले ले। बिल्कुल भी गर्म पानी या गुनगुना पानी ना ले, ठंडा पानी ही आपको लेना है, क्योंकि ये प्लास्टिक के बने होते हैं तो ये डी शेप हो सकते हैं, इसलिए आपको ठंडा नॉर्मल पानी ही लेना है। और इसके अंदर आपको ये जो फ्लावर्स है उन सबको ऐड कर लेना है और हल्के हाथों से आपको इसको रगड़ना है। ये देखिए इस तरह से। वीडियो यहाँ फास्ट फॉरवर्ड है इसलिए आपको बहुत ज़्यादा फास्ट लग रहा होगा, बट आप हल्के हाथों से करेंगे तो इसके ऊपर की धूल मिट्टी भी निकल जाएगी और इसमें एक नई शाइन भी आ जाएगी। पहले आपने देखा था ना व्हाइट और पिंक कलर का जो ऑर्किड फ्लावर था वो कितना गंदा था। अभी आगे देखिए इसको सुखाने का भी अलग तरीका बताऊंगी और ये एकदम चमक जाएंगे, वो भी आप एंड रिजल्ट भी देखिएगा फ्रेंड्स। तो इसको मैंने इस तरह से देखिए अच्छी तरह से हल्के हल्के हाथों से रगड़ते हुए साफ कर लिया है और ये देखिए वाइट दिखने लग गया है। देख सकते हैं आप कितनी धूल मिट्टी थी इसके ऊपर। तो हम साल में आई थिंक सो दो से तीन बार ही इसे साफ करते हैं, तो इस तरह से आप साफ करें। देखिए पानी भी कितना गंदा है। चलिए दूसरा पानी ले लिया है और इसे अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे। हल्के से ही करिएगा फ्रेंड्स, ये देखिए अदरवाइज ये निकल सकते हैं, टूट सकते हैं। और अभी इसे सुखाने का तरीका आप देख लीजिए। इस तरह के जो वेजिटेबल के जो नेट बैग्स होते हैं ना, उसमें हम इसे डालेंगे। इससे क्या होगा, पानी भी अच्छी तरह से निकलेगा, हवा भी आती जाती रहेगी और इसे लटका भी हम आराम से सकते हैं और अच्छी तरह से सूख जाएंगे। अगर आपके पास इस तरह के वेजिटेबल नेट बैग्स नहीं हैं तो आप क्या कर सकते हैं, पिलो कवर के अंदर भी आप इस तरह से फ्लावर को ऐड कर सकते हैं और उसे सुखा सकते हैं, बट उसमें थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगेगा, हवा ज़्यादा अच्छी तरह से आएगी जाएगी नहीं। तो यहाँ मैंने सबको इस तरह से नेट बैग्स में डाल दिया है। अब आपको सुखाना कब है, आपको एकदम तेज़ धूप में बिल्कुल भी नहीं सुखाना है। अभी शाम के चार साढ़े चार बजे हैं और मैं इसे धो के लगा रही हूँ और हल्की फुल्की धूप आ रही है, बहुत ज़्यादा तेज़ धूप में बिल्कुल भी नहीं सुखाइएगा, अदरवाइज़ इसका कलर उड़ जाएगा और ख़राब हो जाएंगे आपके फ्लावर्स। तो अभी मैं नेक्स्ट डे सुबह ही इसको लेने वाली हूँ फ्रेंड्स, तब तक मैं इसी तरह से इसको ड्राई करने वाली हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट डे सुबह हो चुका है और एकदम अच्छी तरह से मेरे जो फ्लावर्स है साफ हुआ है। ये देखिए मैं काफ़ी सालों से ये यूज़ कर रही हूँ और ऐसे के ऐसे ही चमकते हैं जब भी मैं इसे इस तरह से वॉश करती हूँ। ये देखिए एकदम साफ हो चुका है, सफ़ेद कलर और जो पिंक कलर के ऑर्किड फ्लावर थे वो कितने गंदे थे, वो एकदम अच्छी तरह से साफ हो चुके हैं। ये देखिए इसमें शाइन भी आ चुकी है, देख सकते हैं आप। तो इसी तरह से आप साफ करें और आपके आर्टिफिशियल फ्लावर को चमकाएं।
चलिए फ्रेंड्स, अगली टिप भी डेफिनेटली आपको पसंद आएगी। तो इस तरह के जो प्लास्टिक के कंटेनर्स होते हैं जिसमें मिठाई आती है या बाहर से पार्सल आता है, उसे बिल्कुल भी फेंकिएगा नहीं। इसमें मैं छोटे छोटे सर्कल इस तरह से बना दूँगी और सर्कल को आपको कट कर लेना है। सर्कल भी बना सकते हैं आप, स्क्वायर शेप भी कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज मैं आपको लो कॉस्ट डीआईवाई बताऊँगी जिससे आपका पैसे बचेंगे और घंटों तक दिवाली पे आपके दिए जलने वाले हैं फ्रेंड्स, बिलीव मी। और एक नहीं तीन तरीके बताऊँगी, तो बिना स्किप किए वीडियो देखिएगा। तो इसके मैंने छोटे छोटे इस तरह से सर्कल कट कर लिए हैं। कोई भी प्लास्टिक का कंटेनर हो, ऐसे नहीं कि ट्रांसपेरेंट वाइट भी होगा तो भी चलेगा फ्रेंड्स। और इस तरह से मैंने कट कर लिया है। अब आपको इसको फोल्ड करके बीच में से एक छोटा सा छेद करना है। आप चाहे तो सीजर से इस तरह से कट करें या तो फिर आप अगरबत्ती से भी गर्म करके इस पे बीच में छेद बना सकते हैं, बट मैं इसी तरह से प्रेफर कर रही हूँ फ्रेंड्स। ये देखिए छोटा छोटा मैंने इधर कट लगा दिया है। अब आप बाती ले लें और छोटे छोटे बाती को इस तरह से आप कट कर ले। ये देखिए आप इस तरह की लंबी बाती भी ले सकती हैं या गोल भी बाती आप ले सकते हैं। ये देखिए इसके अंदर से मैं इसको ऐड कर लूँगी। ये देखिए इस तरह से। तो ये जो हमारा विक है, फ्लोटिंग विक, वो रेडी है। ऐसे भी विक आपको मार्केट में मिलते हैं फ्रेंड्स, वो भी ला सकते हैं या इस तरह से डीआईवाई आप कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह की बातें भी आप रख सकते हैं, दोनों में से कोई भी। चलिए अब आपके पास कोई भी ग्लास हो वो ले ले, ट्रांसपेरेंट हो तो ज़्यादा अच्छा। और नेकलेस जो आपके घर पे पड़ा हो, डरिए नहीं, ये आपका नेकलेस बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। ऐसे प्लास्टिक वायर वाला नेकलेस ले लीजिए। ये देखिए रेड कलर तो दिवाली फेस्टिव कलर्स ही है और इसके अंदर मैं पानी डाल दूंगी। तो देखिए एकदम थ्री डी लुक आ जाएगा फ्रेंड्स नेकलेस का। ये देखिए क्या बढ़िया। और बाद में आप नेकलेस को वॉश करके फिर से सुखा के पहन सकते हैं। अब मैं इसमें डाल दूंगी ऑयल
इस तरह से कोई भी कुकिंग ऑयल आप ले सकते
और ये जो हमने प्रिपेयर किया था विक, ये इसमें डाल देंगे।
ऑयल डालेंगे
बत्ती जो हमने प्रिपेयर करी थी, और ऊपर से भी थोड़ा सा ऑयल मैं यहाँ लगा दूंगी। ये देखिए बढ़िया सा हमारा एक वाटर कैंडल रेडी है फ्रेंड्स। ये देखिए क्या बढ़िया दिख रहा है। ऐसे नहीं कि नेकलेस आपके पास कुछ मोती वगैरह हो वो भी आप ऐड कर सकते हैं। यहाँ मैंने ये बोतल ली है जो डीआईवाई में मैं यूज़ करती हूँ, कुछ भी मसाले वगैरह स्टोर करने के लिए जो यूज़ करते हैं, उसके अंदर ये कलरफुल पेबल्स मैंने ऐड कर लिए हैं। ये पेबल्स और ऐसी चीज़ें तो हमारे घर पे होती ही है फ्रेंड्स। आप इसके बदले मोती ऐड कर सकते हैं। आप इसके बदले कुछ ऐसी चीज़ जो आपके पास ब्रॉच हो या कोई फ्लावर हो प्लास्टिक का, वो भी ऐड कर सकते हैं। इसमें पानी ऐड कर लिया है, देखिए एकदम थ्री डी लुक दे रहा है ना। अब इसमें डाल देंगे ऑयल और जो हमने बत्ती बनाई थी फ्लोटिंग वाली वो इस पर ऐड कर लेंगे।
तो दिया जलने वाला है। इसके ऊपर रख घंटों तक ये दिए
ये देखिए लग रहा है ना एकदम अमेजिंग। तो बाहर से दिए खरीदने से अच्छा आप घर पे घंटों तक जला सकते हैं। जितना तेल डालेंगे उतने घंटे ये चलने वाला है। अब यहाँ ये छोटी-छोटी जो कलर की बॉटल होती है ना, उसे मैंने वॉश कर लिया है और ये बहुत ही सुंदर दिखते हैं, बिलीव मी। तो मैं थोड़ा पानी डाल रही हूँ इसके अंदर। और अगर आपके पास मोती नहीं है, नेकलेस नहीं है, ब्रॉच नहीं है, अब कैसे करें? तो आप क्या कर ले, वाटर कलर ले ले या फूड कलर ले ले। तो जो भी कलर आपके पास है वो ले ले। ये देखिए मैंने फूड कलर इसमें ऐड कर लिया है।
कलर के बदले कोई भी कलर यूज़ कर सकते हैं, हो
ये देखिए बढ़िया सा। तो हल्दी आप डाल सकते हैं, येलो कलर हो जाएगा, बट फ़ूड कलर से इस तरह के ट्रांसपेरेंट दिखते हैं फ्रेंड्स, पोस्टर कलर से इस तरह से ट्रांसपेरेंट नहीं दिखेगा। तो यही एक डिफरेंस होता है, बट कलर तो आपको दिखेगा। ऑयल डाल देंगे और ये जो बत्ती हमने बनाई थी इसमें छोटी वाली बत्ती आपको बनानी पड़ेगी और ये हम इसमें ऐड कर लेंगे।
ये को डाल हमारे जो है वो रेडी है फ्रेंड्स और कितने सुंदर लगते हैं।
ये देखिए, ये हमारे छोटे छोटे वाटर कैंडल्स रेडी है।
इस तरह से नेक्स्ट टाइम देखिएगा।
तो ये फर्स्ट वाला, चलिए मैं आपको लाइट करके भी बता देती हूँ।
चलिए है, चलिए लाइट भी ऑन कर लेती हूँ।
वाह, लग रहा है एकदम बढ़िया। रात को तो एकदम अच्छा लगेगा। अभी तो मैंने स्पेशली आपके लिए नाइट मोड क्रिएट किया है, बट और अंधेरे में बहुत ही सुंदर लगता है, एकदम क्लासी लगता है फ्रेंड्स। और बाद में आप ये नेकलेस को रीयूज़ भी कर सकते हैं। तो देखिए क्या बढ़िया लग रहा है। चलिए दूसरा वाला भी कर लेते हैं, पेबल्स वाला। तो इसको भी मैं लाइट कर लेती हूँ। और ये देखिए क्या बढ़िया डीआईवाई है ये, है ना सुंदर।
फटाफट से लगाइए और
तो लो कॉस्ट प्लास्टिक जो हम फेंक देते थे उसी से आप इसे बना सकते हैं। और ऐसे नहीं कि आप एक ही बार इसे जला सकते हैं, आप वापस इसका विक चेंज करके यानी कॉटन चेंज करके फिर से नेक्स्ट डे भी इसे जला सकते हैं, है ना। बहुत ही बढ़िया डीआईवाई। ये देखिए तीन तो मेरे फेवरेट है फ्रेंड्स, छोटे छोटे आप सब जगह खिड़कियों पे रख ले, क्या सुंदर दिखते हैं फ्रेंड्स। और फूड कलर के साथ मैंने इसे किया है, आप चाहे तो उजाला वगैरह भी डाल के पर्पल कलर क्रिएट कर सकते हैं। ये देखिए कौन सा वाला डीआईवाई आपको पसंद आया ज़रूर बताइएगा।
कैसे लगा आपको आज?
और ऐसे कुछ आइडियाज़ आपको चाहिए दिवाली के लिए तो आप मुझे कमेंट करके भेज सकते हैं। कैसी लगी ये टिप ज़रूर कमेंट करें। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आपको आज की अमेजिंग टिप्स? कौन से टिप आपको सबसे ज़्यादा पसंद आई उसके लिए ज़रूर लिख के भेजिएगा। आपके पास कोई अनोखी टिप हो साफ सफाई के रिलेटेड तो आप मुझे लिख के भेज सकते हैं। और दिवाली से रिलेटेड कौन सी साफ सफाई की टिप आप देखना चाहते हैं ज़रूर मुझे लिख के भेजिए, मैं जल्दी से जल्दी आपके लिए वीडियो लाने की कोशिश करूँगी। फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा मेहनत कर रही हूँ तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, वो भी घंटे के साथ, ये बिल्कुल भी फ्री है। Till then take care, bye bye.